हलो फ्रेंड्स, वेलकम टू मम्ता मिस्रा एंड कुकिंग, बच्चों को बहुत भूग लगती है, हमेशा कुछ न कुछ टेश्टी खाने को चाहिए, और अब तो चुटियां आ रही हैं, गर्मी की चुटियां, तो सारा दिन उनकी डिमांड रहेगी ही, ऐसे में आप पहले स ही त्यारी कर लें, और आज की रेस्पी आपकी इस त्यारी में हिल्फ करेगी, आज मैं बनाने वाली हूँ, बहुत ही कम इंग्रीडियन से घर के समानों से बहुत ही आसानी से बनने वाला बिस्केट, नमक वाला बिस्केट, और वो भी अजवाइन फ्लेवर का, तो चलिए बनाते हैं, इसे फटा-फट बिस्केट बनाने के लिए हम पहले आटा गूत लेते हैं, तो उसके लिए एक कप हमने मैदा लिया है, मैं थोड़े से ही समान में आपको बहुत अच्छे से बताऊंगी कि कैसे बनाना है, पहले इस मैदा को लीजे और अच्छी तरह से चाल ल इसे इसकी खुस्बू जाग जाती है, और पूरा फ्लेवर जो भी समान बना रहे हैं, उसमें अच्छी तरह से फैल जाती है, और ये स्वात के अनुसार नमक डाल दीजेगा, नमक आप थोड़ा कमी डालिएगा, क्योंकि बाद में जब ये तलने के बाद बिस्केट में थ अच्छा टेस्ट हो जाता है, तो मैं तो कहूंगे आप देशी घी लीजे, इसको थोड़ा मिक्स कीजेगा, सारी चीज़े अच्छी तरह से एक में मिक्स हो जाएं, और इसको ही मोयन देना कहते हैं, तो अच्छी तरह से आप मोयन दे दीजे, जैसे ये हाथ में लडू बन जाता है ये देखे ये डो बन करके भी हमारा रेडी हो गया है अब इस डो को ढग करके हम 10 मिनट से या 15 मिनट के लिए धाक करके हम रख किसी भी बड़े बरतन से या फिर गीले टावल से आप इसको ढग सकते हैं 15 मिनट हो गया है हाथ में थोड़ा सा ओयल लगा लेजिए डो हमारा अच्छा सेट हो गया होगा अब उसको हम लोग चेक करते हैं डो अच्छा सेट है अब इसमें से मैं हाफ पोर्शन ले ले रही और इसको अच्छी तरह से गोल कर लेंगे और साथ हम थोड़ा सा ओयल जो है वो चकले पर लगा देंगे और उसमें से ही थोड़ा सा ओयल ले करके बिल्कुल जड़ा सा आप बेलन पर भी लगा देजिए अगर आप घी से कर रहे हैं तो घी आप दोनों चीजों पर लगा लिजे और इसके बाद इसको अच्छी तरह से गोल कर लिजे जो पोर्शन हमने निकाला था अब हम इसको बेल लेंगे और बेल करके बड़ी रोटी होती है जितना बड़ा हमारा चकला है उतना बड़ा हम बेल करके एक बड़ी रोटी बना लेंगे अगर आपको हमारा चैन पर नए है तो सब्सक्राइब भी कीजिए और पास के बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए जिससे न्यू नोटिफिकेशन हमारे चैनल से कोई भी होगा ना वो सबसे पहले आपको मिलेगा और यह देखे यह हमारा रोटी बन करके रेडी हो गया मैं स्केल के मदद ले करके इसका चकोर सेप निकाल ले रही हूँ तो आप भी इस तरह से स्केल की मदद लेके या फिर आपका अगर अंदाज सही है तो आप बिना स्केल के भी निकाल सकते हैं आप पस इस तरह से निकाल लेजिए और फिर इसमें निसान लगा दे रही हूँ मैं जितने बड़े-बड़े ब देखा दे रहे हुँ अब मैं यह मै ने सारे कट कर लिया है बिस्के जो तुत्तिक होता ना उसकी मदद से इसमें छेद कर रहे हुँ क्योंकिए बिसपय DANS में आपने देखे ऊंगे नम्किन बिस्कुट में छेद रहता है तो व्यस्ति करना है एक बिसकेट में मैं नाइन छेट कर रही हूँ आप अपने इच्छा अंदुसार छेट कर सकते हैं और ये देखे इस तरह से छेट कर देने से ये जब तेल में जाएगा फ्राई होने के लिए तो फूलेंगे नहीं और इसी तरह से मैंने सब में छेट कर लिया है और ये देखे कितना सुंदर ये पैन में आएगा उतना बिस्केट हम एक बार में डाल देंगे और इसको अच्छी तरह से 3-4 मिनट तक एक साइड में पकने देंगे एक साइड में जब पक जाए और हां आज मीडियम ही रखियेगा और एक साइड में जब ये पक जाए तो इस तरह से चमच की हेल्फ ल यह देखिए हमारा एक बैच बिसकेट का हो गया है अब हम उसको निकाल ले रहे हैं तो निकालने का वही प्रोसेस है कि आप एक जाली पेश को निकाल लीजेगा जिससे सारे जो ओयल्स है न एक श्ट्रॉयल वो टपक करके गिर जाएंगे और ऐसे ही आप सारे बैचेट बना बन करके रेडी हो जाता है और क्रिस्पी इतना कि आप श्टोर करके महीनों खाईए एक बिसकेट तोड़के दिखाती हूं सुनाई दिया न कितना क्रंची और कितना क्रिस्पी है और ज्यादा ताम जाम भी नहीं है इसे बनाने में बस घर के इंग्रेडियन से फटाफट बन जाता है तो बस इन गर्मियों में या रमजान के पवित्र महिने में आप अपनी छोटी भूग के लिए या फिर चाय पे फटाफट इसे बनाईए और इंजॉय किजिए फैमिली और फ्रेंड्स के साथ इसी के साथ ये वीडियो मैं यहीं समाप्त करती हूँ वीडियो देखने के लिए आप सबों का दिल से बहुत बड़ा वाला थैंक यू